हेलो दोस्तों, इस वीडियो से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं। इस सीरीज में हम वो सभी डिजीज, डिसऑर्डर और ट्रेट्स कवर करेंगे जो कि जेनेटिक हैं। तो इस सीरीज की हम शुरुआत कर रहे हैं पहली जेनेटिक कंडीशन से, that is brachydactyly. Brachydactyly एक ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया वर्ड है। ब्रैकी मींस शॉर्ट, छोटा। Dactyly means, this dactyly is taken from dactylos. Dactylos means digits, and we know that, हम जानते हैं डिजिट का मतलब होता है फिंगर्स, हाथ की फिंगर्स एंड टोज, और जो हमारे पैर हैं, पांव हैं, उनके फिंगर्स। तो जब हाथ की फिंगर्स और जो पांव हैं उनकी फिंगर्स छोटी हों मनुष्य के अंदर, तब इस कंडीशन को brachydactyly बोला जाता है। तो brachydactyly क्या है? जब हाथों की और पैरों की उंगलियां छोटी हों, नॉर्मल साइज से छोटी हों, तो उसको हम कहेंगे brachydactyly. इस brachydactyly का कारण क्या है? कॉज, इसका कारण है जेनेटिक। क्यों होती है ये? ये होती है जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से। Brachydactyly है वो कई प्रकार की होती है, B R A, B R B, B R C, B R E और, और भी बहुत होती है। और हर एक brachydactyly वो कोज की जाती है, उसका कारण होता है म्यूटेशन। म्यूटेशन किसमें? म्यूटेशन इन स्पेसिफिक जीन। किसी स्पेसिफिक जीन के अंदर म्यूटेशन होगी तब brachydactyly होगी। और ये जो है brachydactyly, ये फॉलो करती है मेंडेलियन इनहेरिटेंस। और मेंडेलियन इनहेरिटेंस में इसका इनहेरिटेंस स्पेसिफिक है जो है ऑटोसोमल डोमिनेंट, मतलब जो जीन अफेक्ट करता है और कोज करता है brachydactyly वो ऑटोसोम्स पे है, वो सेक्स क्रोमोसोम पे नहीं है। और ये जीन हिट्रोजाइगस कंडीशन में भी अपने आप को एक्सप्रेस करता है, इसीलिए इसको डोमिनेंट कह रहे हैं। तो हम यहां पे ये मान लेते हैं एक कपल है, वो अफेक्टेड है brachydactyly से, और दूसरा कपल है वो नहीं है। तो इसका हम पनेट स्क्वायर बनाएंगे। तो सपोज ये कपल है, कैपिटल बी है, ये अफेक्टेड होगा यहाँ पे क्योंकि ये डोमिनेंट है, तो इसको हम शो करेंगे कैपिटल बी से। और ये क्या है, ये जो पेरेंट है that is unaffected. तो यहाँ पे देखो capital B small B, capital B small B small B small B small B small B. तो यहां आप देख सकते हैं हाफ, क्योंकि चार पॉसिबिलिटीज हैं, चार में से दो क्या है, अफेक्टेड है और दो नहीं है। तो अगर एक भी पेरेंट अफेक्टेड है और वो हेटेरोजाइगस है, यहां पे एक ही एलील है जो अफेक्टेड है, जो म्यूटेटेड है, दूसरी ठीक है एलील, हेटेरोजाइगस है, तो क्या होगा, 50% जो है उनके बच्चे क्या होंगे, अफेक्टेड होंगे। किससे, Brachydactyly से। और जब अगर दोनों ही अफेक्टेड हो, दोनों पेरेंट्स अफेक्टेड हो, तब क्या होगा, देखिए फिर capital B small B capital B, दोनों अफेक्टेड हो और दोनों हेटेरोजाइगस है, ठीक है, तब क्या होगा, capital B capital B capital B small B capital B small B small B small B. तो यहां पे आप देखोगे चार में से तीन अफेक्टेड है, तो कितने होंगे, थ्री बाय फोर्थ अफेक्टेड होंगे, मतलब 75% जो है वो अफेक्टेड होंगे। तो ये Brachydactyly है। Brachydactyly का मतलब क्या है, फिंगर्स और टोज जो नॉर्मल साइज से छोटी हो ह्यूमंस में, उस कंडीशन को हम Brachydactyly बोलते हैं। और ये जेनेटिक है, जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से होती है, कई टाइप की है, हर एक टाइप की एक स्पेसिफिक जीन के द्वारा होती है और मेंडेलियन इनहेरिटेंस फॉलो करती है। और इसका मेंडेलियन इनहेरिटेंस क्या है, ऑटोसोमल डोमिनेंट इनहेरिटेंस है। ऑटोसोमल डोमिनेंस है तो मतलब एक भी, देखिए capital B capital B capital B small B small B small B, यहां पे ये जो जीनोटाइप है ये होगा, इसके अंदर Brachydactyly नहीं होगी, इसमें भी होगी, इसमें भी होगी। तो हेटेरोजाइगस कंडीशन में भी अपने आप को शो कर रही है जब एक एलील ठीक है, एक म्यूटेटेड है। यहां पे देखोगे ये एलील सही है small B, but capital B mutated है, तो ये Brachydactyly होगी। इसी को हम बोलते हैं dominant. Autosomal means sex chromosome पे नहीं है ये, सेक्स क्रोमोसोम पे ये जीन नहीं है, इसका मतलब क्या है, सेक्स लिंक नहीं है, तो इसका मतलब ये है ये मेल और फीमेल दोनों में इक्वली पाया जाएगा आपको।